हेलो दोस्तों, तो जैसा कि आप देख रहे हैं बाहर बहुत बर्फ़ गिरी हुई है। मैं यूरोप के एक देश एस्टोनिया में रहता हूँ। यहाँ पे बहुत बर्फ़ गिरती है। अभी टेम्परेचर -11 डिग्री है और नेक्स्ट वीक तक ये -20 जाने की उम्मीद है। तो इतने ठंडी जगह पे आने के बाद भी हम इंडियंस की एक चाहत जो है वो हमेशा रहती है चाय और मैगी की। तो ये चाहत मुझे किचन में लेके आ गई है दोस्तों। तो इसी के साथ मैं किचन में आया हूँ और ये है मेरे इंग्रेडिएंट्स रेडी हो गए हैं मैगी के लिए, और चाय भी मैं बनाने वाला हूँ दोस्तों, बिल्कुल इंडियन स्टाइल। यहाँ पे क्या होता है ना, एस्टोनिया में चाय मिलती है लेकिन ग्रीन टी मिलती है बहुत, 50 फ्लेवर्स की ग्रीन टी मिल जाती है, लेकिन चाय कभी जो हम इंडियंस का जो दूध वाली चाय पीने की जो इच्छा होती है ना, वो ग्रीन टी में पूरी नहीं हो सकती, आप कितना भी कुछ कर लो। तो मैं <clears throat> इसको थोड़ा तेल और थोड़ा बटर मिक्स करके बनाने वाला हूँ। तो अभी इसमें बटर डाल देते हैं दोस्तों। <clears throat> आप कहीं भी इंडिया में भी घूमने जाते हो तो मसूरी गए या शिमला गए या मनाली गए तो हमेशा आप चाय और मैगी तो पक्का ढूंढते होंगे कि कहाँ मिल रही है। यहाँ पे ऐसे फ्रोजन वाले मटर मिलते हैं तो मैं उसी का यूज करता हूँ। यहाँ पे ज़्यादातर चीज़ें फ्रोजन मिलती है तो उसी का यूज़ करना पड़ता है। मिक्स्ड वेजिटेबल्स मिलते हैं, बीन्स मिलते हैं, लेकिन सब फ्रोजन होता है। अगर मैं चिकन भी लाता हूँ तो वो भी फ्रोजन होता है। यहाँ हमारा दूध रेडी हो रहा है चाय के लिए, तो मैं चीनी और चाय पत्ती डाल देता हूँ। 2 चम्मच चीनी से ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, इसीलिए 2 चम्मच ही चीनी।
और chai पत्ती मैं इंडिया से लेके आया हूँ, यहाँ ऐसी chai पत्ती नहीं मिलती है। ये भी एक चम्मच डाल देता हूँ, थोड़ा सा और डाल देता हूँ। और मुझे इलायची वाली chai बहुत पसंद है, तो मैंने इलायची को भी इसको चूर के रखा हुआ था, इसको थोड़ा अब पकने देता हूँ। तब तक मेरी <clears throat> ये मैगी के लिए प्याज भी हो चुके हैं, टमाटर भी डाल देता हूँ। टमाटर आया है तो टमाटर के साथ नमक भी डालना ज़रूरी है। और इसके बाद मैगी मसाला डाल देता हूँ।
रुको।
तो अब मैं डाल रहा हूँ मैगी मसाला। उधर मेरा chai भी उबल रहा है, दोनों एक साथ ही रेडी हो जाएगा। इसमें थोड़ा पानी डाल देता हूँ। मैंने थोड़ा गर्म पानी लिया है। कोशिश करें कि आप गर्म पानी डालें, उससे क्या होता है मसाले का फ्लेवर रहता है। अगर आप ठंडा पानी डाल दोगे तो मसाले का फ्लेवर चला जाता है, इसलिए मैं कोशिश हमेशा करता हूँ गर्म पानी ही डालूं। पानी आप मैगी के क्वांटिटी के अनुसार डाल सकते हैं। मुझे वैसे भी थोड़ा ज़्यादा पानी चाहिए होता है, सूपी नूडल्स चाहिए होता है, इसीलिए मैं थोड़ा ज़्यादा ही पानी डाल देता हूँ।
सूपी नूडल।
अब मैं इसमें मैगी मिक्स कर देता हूँ। हम इसमें इतना पानी डालेंगे कि मैगी हमारा अच्छे से अंदर चला जाए और उस डूब जाए, और उसके बाद हम इसको ढक देंगे 3 से 4 मिनट के लिए। वापस आपको मौसम का नज़ारा दिखाता हूँ बाहर, जब तक मेरा मैगी बन रहा है। यहाँ पे गाड़ियाँ पूरी तरीके से बर्फ में ढक गई हैं। यहाँ पे क्या होता है ना कि लोग अपनी गाड़ियों को बंद ही नहीं करते हैं, रात को यहाँ पे ऑन छोड़ देते हैं, क्योंकि अगर वो ऑन नहीं छोड़ेंगे तो नेक्स्ट डे स्टार्ट ही नहीं होती गाड़ियाँ। उनको स्टार्ट करने में फिर 1 घंटा लग जाएगा, क्योंकि इंजन बहुत ठंडा पड़ जाता है, इसलिए वो ऑन छोड़ देते हैं ज़्यादातर गाड़ियाँ।
तो ये मेरी मैगी बहुत टेस्टी बन चुकी है दोस्तों। chai भी उधर रेडी हो गया है, मैं सर्व करता हूँ इसको। Bye bye. सो ये मेरी chai और मैगी बिल्कुल रेडी है।